इस वीडियो को आगे देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए मेरे YouTube channel techowheels को, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कीजिए।
जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करेंगे EcoSport की LIGHTING के बारे में। सबसे पहले हम बात करते हैं इसके हेडलाइट्स की, जो कि एच I D projector दिए हुए हैं। साथ ही साथ आप देख सकते हैं डी आर एल। अब मैं आपको इसको साइड प्रोफाइल की तरफ ले चलता हूँ। ये साइड व्यू मिरर के नीचे जो कि पडल लैंप्स दिए हुए हैं, जो कि रात में बहुत ही यूज़फुल होते हैं आपको साइड व्यू देखने के लिए। अगर आप गाड़ी से बाहर निकलते हैं या कुछ देखना चाह रहे हैं साइड में क्या है। साथ ही साथ आप देखिए इसकी बैक लाइट, ये अच्छे से ग्लो होता है। अब हम इसको आपको बैक से दिखा रहे हैं। ये देखिए अंदर का आपको स्क्रीन दिख रहा है, साथ ही साथ इसका साइड प्रोफाइल है। अब हम आपको अंदर की तरफ लिए चलते हैं। अब देखिए ये सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ इसके स्विचेस जो इल्यूमिनेटेड दी हुई है। साइड में जो डोर में स्विचेस है सारी इल्यूमिनेटेड है। साथ ही साथ ये इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर और ये देखिए हेडलाइट की सेटिंग्स है, ये भी सारी इल्यूमिनेटेड है। अब मैं आपको दिखाने वाला हूँ ये इंफोटेनमेंट के बटन्स जितने हैं सारे इल्यूमिनेटेड है। साथ ही साथ एसी के इवन यूएसबी के भी बटन्स इल्यूमिनेटेड हैं। अगर हम दूसरी तरफ की बात करें पैसेंजर साइड की, तो जो स्विचेस हैं वो भी इल्यूमिनेटेड हैं। अब हम आपको दिखाते हैं, ये देखिए ये सनरूफ का जो स्विच है ये भी इल्यूमिनेटेड दिया है। साथ ही साथ रीडिंग लैम्प दो एक्स्ट्रा दिए गए हैं जो कि बहुत ही यूज़फुल हैं अगर आपको ज़्यादा रोशनी की ज़रूरत है। इसके ग्लव बॉक्स में भी, जो कि टॉप मॉडल में ही आता है, इसमें भी लाइट दी हुई है। अब मैं आपको दिखाता हूँ एम्बिएंट LIGHTING जो कि बस टॉप मॉडल में आता है। आप देखिए टोटल सेवन कलर्स मिलते हैं। आप कलर सेलेक्ट कीजिए, आप इसको अप एंड डाउन भी कर सकते हैं। ये देखिए नीचे का व्यू अभी ऑरेंज है, ब्लू हो गया। मतलब आप कलर अपने हिसाब से जो कि आपको सूदिंग हो, अच्छा लगे, आप वो सेलेक्ट कर सकते हैं। अब मैं आपको पास से दिखाता हूँ सेम चीज़, लाइट जो कि ज़्यादा आसानी से दिखेगी। देखिए ब्लू हो गया, रेड हो गया, ग्रीन हो गया, ब्लू हो गया। तो इस तरीके से जो इसका एम्बिएंट लाइट फीचर है बहुत ही यूज़फुल है और बहुत ही सूदिंग है, लग्जरी फील कराते हैं। अब मैं आपको पीछे की तरफ ले चलता हूँ। जो इसकी पीछे वाले गेट के स्विचेस है वो भी इल्यूमिनेटेड दिए हुए हैं। यहाँ अब हम आपको पीछे की तरफ ले चलते हैं। ये पीछे की रीडिंग लैंप है और साथ ही साथ अगर हम टेल लैंप की बात करें तो ये देखिए आप टेल लैंप कैसा दिखता है और ये अंदर से व्यू है आपको जो स्क्रीन का दिख रहा है। साथ ही साथ ये side profile with puddle lamp, आप रोशनी देखिए पडल लैंप की और रोशनी देखिए हेडलाइट की जो कि एच I D है। साथ ही साथ ये हमारा स्क्रीन दिख रहा है।
अब हम बात करते हैं आ, इसके बारे में कि इसका ये हेडलाइट की सेटिंग कैसे होती है। ये देखिए एक बटन है जिसको हम प्रेस करेंगे और ये हेडलाइट लेवल करते हैं। इसके साथ ही ये देखिए डाउन हो गया, जिसमें चार सेटिंग्स हैं और ये अप हो गया। अब इसको वापस से प्रेस कर दीजिए तो अपने स्थान पे वो सेट हो जाएगा। अब मैं आपको लिए चलता हूँ फॉग लैम्प के बारे में। ये रहा फॉग लैम्प का स्विच, इसको प्रेस करते हैं और देखिए इसका फॉग लैम्प जो कि कॉर्नर पे बिल्कुल प्लेस्ड है, तो इसकी वजह से थोड़ा वाइड व्यू मिलता है हमको। फॉगी सीज़न में भी देखने में आसानी होती है, बड़ी ही सुविधाजनक चीज़ है ये, जो कि फॉगी सीज़न में ड्राइव करने के लिए बहुत ही यूज़फुल है। साथ ही साथ अब मैं आपको दिखाता हूँ इसका हाई बीम। ये मैंने प्रेस किया हाई बीम। अब मैं आपको सामने देखिए आप ये जो कि एच I D projector के साथ ये हाई बीम है। हाई बीम की रोशनी भी बहुत ही थ्रो बहुत ही अच्छा है। आप देखिए आपको किसी भी तरीके से लैग नहीं दिखेगा। साथ ही इंडिकेटर देखिए, एक ये साइड व्यू मिरर पे और ये एक आगे की ओर और एक पीछे टेल लैम्प के साथ में, तीन आपको इंडिकेटर के वो मिल जाएंगे लाइटें। इसके डिक्की में भी एक लैंप दिया हुआ है जो कि बहुत यूज़फुल है। अ, दोस्तों I hope कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो मेरे चैनल को please like subscribe and share करें। Thank you.